जीवन की हानि कब होती है? जब स्वयं के प्रति अश्रद्धा हो, स्वयं के प्रति विश्वास खो दें आप। इसलिए सबसे बड़ी कोई पूंजी है तो आत्मविश्वास है। आत्मविश्वास सफलता की कुंजी है, वही चाबी है। आपका जज्बा, जीने का जज्बा खोने ना पाए। और कई बार उम्र जब ढल रही हो तो जज्बा खोने लगता है, जुस्तजू, युयुत्सा, संघर्ष का बल घटने लगता है। उनके भीतर भी ऐसा ही होने लगा जब भगवान चले गए। मंत्र बेचे न जाएं, विद्या बेची न जाए। एक ऐसा योग आ गया है कि जब ध्यान, समाधि, प्रार्थनाएं, आशीर्वाद, करुणा, कृपा सब पदार्थ हो गए। हर चीज़ पदार्थ हो गई है। करुणा भी पदार्थ हो गया है, कृपा भी पदार्थ है, आशीर्वाद भी पदार्थ है। ये लॉकेट पहनने से ये होगा, वो बजर बट्टू रखने से होगा, ये नज़र बट्टू रखने से ऐसा होगा, एक ऐसा यंत्र रख लो। और तब बहुत ज़्यादा चौकन्नापन दिखता है कि अब आ रहे हैं गणेश स्थापना के दिन, तो इस राशि वाले गणेश उस कोने में रखें, उस राशि वाले उस कोने में रखें। एक सूंड इधर होनी चाहिए, दूसरे की सूंड उधर होनी चाहिए। मारे मारे फिर रहे हैं दुकान पे, हमको बाईं तरफ वाला गणेश चाहिए, बाईं सूंड जिस तरफ हो। ना ना ना, मेरी तो कन्या राशि है, मुझे तो दाईं वाला बताया था। एक कह रहा है जी मेरी तो मेष है, सीधी वाली बताया था। अब तीन गणेश रखें क्या? अजीब भारत धंधा है। धर्म सागर जैसा है, बहुत दिनों से ऐसा हो रहा है। वो एक तनु रहा हो, कालनेमि रहा हो, वो रावण रहा हो, उसे भी लगा कि सीता के पास तो काषाय वस्त्र पहनकर ही जाया जा सकता है। धर्म इतना गहन, इतना गंभीर, उसमें इतने आवरण, इतने आवरण ओढ़े जा सकते हैं कि भगवान शंकराचार्य ने कहा उदर निमित्तम बहुकृत वेशम। उदर निमित्तम, उदर की पूर्ति के लिए बहुत से वेश पहन लेंगे लोग, फिर सुंदर वेश में भी नाना वेश धारण कर लेंगे, फिर वेश में भी नाना प्रकार की क्रियाएं करेंगे, वो व्यवसाय बन जाएगा। और जब वेश व्यवसाय बन जाए, विद्या व्यवसाय बन जाए, तो विद्या चली जाती है, पवित्रता खो जाती है, आपका संपर्क उनसे संबंध टूट जाता है, आप निपट भौतिकी आर्थिक धरातल पर अटके रहते हैं।